हालो दोस्तों नमस्कार मैं स्वारव पाद्यार दोस्तों उपर वाले ने हमारे शरीर के लिए ऐसे ऐसे इंतजाम किये हुए हैं कि हम उन इंतजामों का अंदाजा भी नहीं लेगा सकते हैं हम सोच भी ने सकते हैं कि उपर वाले ने किस तरीके से हमारी बौड़ी को हर तरीके से protect कर रखा है। हमारा शरीर बनाने से पहले उपर वाले ने सारी चीज़ा सोच के रखी थी कि हमें किस तरीके से कौन से ओर्गन को protection देनी है जिससे कि वो ओर्गन किसी भी तरीके से किसी दूस परगाम से प्रभावित ना हो में लिए अगर मैं बात करूं दोस्तों तो उसने हमारे पूरे शरीर को इस तरीके की protection दे रखी है कि हमारा कोई भी ओर्गन किसी भी दरीके से एफेक्टिट नहीं हो सकता हमारे हर ओर्गन को उन्होंने पैरिडोनीन की एक लेयर दे रखी है जिससे कि वो किसी दूसरे ओर्गन से घिस के या रगड के अपने आपको हानी पहुचा है दूसरी चीज उन्होंने ओर्गन को उपर से कवरिंग देने के साथ साथ अंदर से भी कवरिंग दे रखी है हमारा पूरा इंटरस्टाइंग जो है इंटरस्टाइंग के अलावा हमारे जितने भी कैनाल्स है उन सब कैनाल्स के अंदर जो है उपर वाले ने एक layer देख रखी है mucos membrane की, उस mucos membrane के होने से ही हमारी सारी चीज़ें बड़ी ही smoothly होती है, smoothly होने का मतलब कि अगर हम घाना घा रहे हैं, तो वो हमारे मुझ से लेकर के और हमारे एनस तर, अगर smooth तरीके से जा रहा है, तो वो उसकी एक बहुत बड़ी मज़ा है mucos membrane, अगर यह mucos membrane नहीं होगा, तो यह जो आप खाना खा रहे हो, यह कई बार आप solid घाते हो, कई बार soft खाते हो, तो जब आप soft खा रहे हो, जब तो कोई बात नहीं, लेकिन जब आप solid घा रहे होते हो, उस time पर वो आपके internal part को हांग कर सकता है, वो आपकी intestinal को छील स सकता है, वो आपके food pipe को हानी पहुचा सकता है, आपकी पेट को हानी पहुचा सकता है, तो उन सब चीजों से बचाने के लिए उपर वाले ने हमारे हर एक कैनाल के अंदर, एक mucos membrane की layer दी होई है, तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में यहीं जानने वाले हैं, कि हम किस त तो हम किस तरीके से उस mucos membrane को दुवारा regenerate करेंगे, यह आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, तो आयो दोस्तों, बिना समय दबाते हुगे देखते हैं, कि किस तरीके से हम अपने mucos membrane को active करें, दोस्तों, आगे बंदे से पहले, प्लीज हमारे चैनल को subscribe करें, और पास ही बने हुए, बैल आइकन को जरूर दबाएं, जैसे कि आने वाले नए वीडियो की आपको सही समय पे सूचना मिल सके। तो mucos membrane का दर्दम सेम किदर से चेक करेंगे, यहां से, यह mucos membrane का दर्दम कैसे निकालेंगे, जैसे हमने लीवर का निकाला है, अल्बो जॉइंट से थोड़ा सा नीचे, और थाई के थोड़ा सा नीचे, ऊपर की बाट, यह पहला पॉइंट, यह दूसरा पॉइंट, यह तीसरा पॉइंट, मुकर्स membrane की हमारा एक बराबर एक होता है, ठीक है?